क्या हुआ जब भगवान श्री राम की अयोध्या को बचाने आए खुद हनुमान जी, और फिर जो हुआ उसे देख दुनिया हैरान हो गई। दोस्तों, कहते हैं जहां प्रभु श्री राम हो वहां हनुमान जी जरूर होते हैं। कहा यह भी जाता है कि सन उन्नीस में अयोध्या में एक ऐसी घटना घटित हुई जो किसी चमत्कार से कम नहीं थी। इस घटना के दौरान कई लोगों ने अयोध्या में साक्षात हनुमान जी के दर्शन किए हैं। आखिर अयोध्या नगरी में सन उन्नीस में ऐसा क्या हुआ जिसने पूरे देश ही नहीं बल्कि दुनिया को हिलाकर रख दिया। इस दिन अयोध्या वासियों ने हनुमान जी के साक्षात रूप में दर्शन किए थे। आखिर क्यों हनुमान जी को अयोध्या में आना पड़ा था, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखे। सन उन्नीस में अयोध्या सबसे ज्यादा संवेदनशील क्षेत्रों में से था। उसी साल उत्तर प्रदेश की एटीएफ को एक खबर मिलती है कि अयोध्या में 20 किलो आरडीएक्स लगाया गया है, जिसके बाद एटीएफ की टीम ने तुरंत वहां पर कार्रवाई करते हुए आरडीएक्स की खोजबीन शुरू कर दी। जहां-जहां आरडीएक्स लगाने का अंदेशा था पुलिस वहां पहुंच गए और पुलिस की सूझबूझ और समझदारी के चलते आरडीएक्स को जब्त कर लिया गया और अयोध्या नगरी में एक बड़ी अनहोनी होने से बच गई। बात यहीं खत्म नहीं होती है। इसी बीच आतंकियों ने बम निरोधक को संत का भेष बनाकर अयोध्या भेजा और उसके द्वारा अयोध्या के हनुमानगढ़ी मंदिर में बम लगवा दिया। बता दें, हनुमानगढ़ी मंदिर अयोध्या का सबसे प्राचीन मंदिर है और यह वही मंदिर है जहां प्रभु श्री राम ने हनुमान जी को रहने के लिए कहा था और ये भी कहा था कि तुम यहीं रहकर अयोध्या की रक्षा करोगे। इस मंदिर के ठंडे पानी की मशीन में उस आतंकी ने टाइमर सेट करके बम रख दिया था। एक एक पल अयोध्या को एक बड़ी अनहोनी की ओर ले जा रहा था। पुलिसकर्मी उस आतंकी और बम की खोज में लगे हुए थे, तो वहीं मंदिर का कोना कोना छानने के बाद भी बम का कोई पता नहीं चला। लेकिन कड़ी मेहनत से उस आतंकी को पकड़ लिया गया और उससे पूछताछ की गई तो उसने बम का सही लोकेशन बता दी। तब तक बम के फटने में सिर्फ एक मिनट का समय बचा था। पुलिसकर्मी तुरंत मंदिर में गए और उस बम को ढूंढने लगे। मंदिर का एक एक कोना, यहाँ तक कि मंदिर के गलियारे तक ढूंढ लिए गए, लेकिन बम जैसा कुछ भी किसी को दिखाई नहीं दिया। सबकी नजर मंदिर के आंगन में बैठे एक बानर पर पड़ी, जो ठंडे पानी के मशीन के पास बैठकर अपने हाथों में दो तारों को लेकर खेल रहा था। कभी वो उन तारों को अपने मुंह में डालकर चबाने की कोशिश करता तो कभी जोर-जोर से खींचता, जैसे वह तार काटने की कोशिश कर रहा हो। जिसके बाद पुलिस को शक हुआ कि आतंकियों ने बम को इसी मशीन में फिट किया है। उन्होंने बंदर के हाथ से तार छुड़वाने के लिए केले फेंके। बंदर ने तार तो छोड़ दिया, लेकिन बिना केले लिए वहां से चला गया। इधर उधर देखा तो बानर किसी को नहीं दिखाई दिया। बंदर के जाते ही बम निरोधक दल तुरंत पानी के मशीन के पास गया और उसकी जांच पड़ताल शुरू की। मशीन खोली गई तो उसके अंदर एक बम मिला, जिसे देख सभी के होश उड़ गए। उससे भी ज्यादा हैरानी की बात तो यह है कि बम पहले से ही डिफ्यूज कर दिया गया था, क्योंकि बम में लगा टाइमर मात्र तीन सेकंड में रुका हुआ था। यानी कि मात्र तीन सेकंड बाद यदि इस तार को नहीं काटा जाता तो पूरी अयोध्या ब्लास्ट हो जाती। जानकारी के मुताबिक बंदर ड्रिल तारों से खेल रहा था। उस बानर ने बम के तार को काटकर उसे फटने से रोक दिया था। भक्तों का मानना है कि यह बानर कोई साधारण बानर नहीं था, बल्कि स्वयं बजरंग बली थे, जो कह रहे थे कि जब जब मेरे प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में संकट आएगा, तब तब मैं उनकी रक्षा करूंगा। मैं अपने प्रभु की सबसे प्रिय नगरी पर आंच नहीं आने दूंगा। इस अद्भुत चमत्कार के बारे में आप क्या कहेंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें।